बिहार के दो विधानसभा क्षेत्रों में होने वाले उपचुनाव को लेकर महागठबंधन के घटक दलों में सीट को लेकर जुबानी जंग तेज हो गई है। मामले पर कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा ने साफ तौर पर कहा, मामले पर कांग्रेस विधायक दल के नेता अजीत शर्मा ने साफ तौर पर कहा कि कुशेश्वर स्थान सीट कांग्रेस की है और कांग्रेस पार्टी वहाँ से चुनाव लड़ेगी, जबकि तारापुर सीट आरजेडी के हिस्से में थी, जिस पर वो अपना प्रत्याशी देगी। वहीं उन्होंने दावा किया कि कुशेश्वर स्थान सीट पर कांग्रेस अपना उम्मीदवार खड़ा करेगी।
भाई आरजेडी क्या कहती है, मैंने तो आदरणीय लालू जी का सुना नहीं है, तेजस्वी जी का भी नहीं सुना है। जब महागठबंधन के तहत हम लोग 2020 का चुनाव लड़े थे तो 70 सीट पे कांग्रेस लड़ी थी और वो 125 सीट पर लड़े थे। 70 सीट में कुशेश्वर स्थान मेरा सीट है, वहाँ से जो हमारे प्रत्याशी आदरणीय अशोक कुमार जी 7,222 वोट से हारे थे और तारापुर में आदरणीय जयप्रकाश यादव जी की जो बेटी है वो लड़ी थी, वो 7,225 वोट से हारी हारी थी। तो इसमें नहीं लड़ने का ये तो गठबंधन है, हमारा सीट है कुशेश्वर स्थान, हम लोग कांग्रेस चुनाव लड़ेगी। राजद क्या कह रहा है नहीं कह रहा है ये मुझे पता नहीं है, लेकिन आप लोग जो सवाल कर रहे हैं मुझे समझ में नहीं आ रहा है। अगर राजद कह रहा है तो वो गलत कह रहा है। सत्तर सीट में वो कुशेश्वर स्थान है और महागठबंधन के तहत तय हुआ सीट है, इसलिए हम लोग कुशेश्वर स्थान लड़ेंगे। ऐसा नहीं है कि हम लोग चुनाव नहीं लड़ेंगे, वहाँ से लड़ेंगे। क्यों लड़ेगी आरजेडी? वो सीट कांग्रेस का है, महागठबंधन में तय हुआ है, सभी पार्टियों ने तय किया है, इसमें लड़ने का उनका कोई सवाल ही पैदा नहीं होता है। इसलिए सवाल तो बिल्कुल औचित्य नहीं है पूछना।
एक कहावत है, तू डाल डाल मैं पात पात। इस कहावत को चरितार्थ किया है भागलपुर शहर के युवाओं ने। दरअसल लाजपत पार्क के समीप सड़क किनारे नगर निगम प्रशासन वर्षों से शहर के कचड़े को डंप करवाती थी। इससे वहां के आसपास के लोग व लाजपत पार्क टहलने आने वाले लोग परेशान रहते थे, लेकिन नगर निगम को कोई फर्क नहीं पड़ता था। फिर समाज सेवी सांडिल नंदीकेश व उनके दोस्तों ने वहां की सफाई का बीड़ा उठाया, हस्ताक्षर अभियान चलाया, जिसमें हजारों लोगों ने हस्ताक्षर किए। फिर भी नगर निगम वहां कचरा गिरवाती रही। फिर युवाओं ने कचरा साफ करवाया और बांस बल्ली डालकर घेर दिया, लेकिन नगर निगम के कर्मियों ने फिर कचरा गिराया, जिससे आज युवाओं ने नई पहल की, घेराबंदी किए जगह पर तरह तरह के पेड़ पौधे लगा दिए। आज वहां दर्जनों पेड़ लगाए गए। इस कार्यक्रम में शहर की संस्था वी केयर, रोटरी क्लब व आसपास के लोगों ने अपना योगदान दिया।
देखिए, मेरा नाम हुआ डॉक्टर अंजना प्रकाश। हम इसी मोहल्ले के बासिंदे हैं, लेकिन यहाँ जो गंदगी फैल रखी थी उससे हम लोगों का जीना, सांस लेना मुहाल हो गया था। ये तो हम भगवान भला करे, ये जो नंदिकेश जी हैं और उनके कुछ और अन्य मित्रगण हैं जिन्होंने ये बीड़ा उठाया कि नहीं, हमें इसको साफ़ करना है, क्योंकि सबों को परेशानी हो रही है और इन नंदिकेश जी और सभी लड़कों को देखा नहीं गया क्या दुख है यहाँ पर, क्या गंदगी फैली हुई है। तब इन्होंने ये सफाई करवाया, जिनके सौजन्य से आज हम लोग एक साफ़ सुथरे माहौल में, एक साफ़ सुथरी हवा का आनंद ले पा रहे हैं।
अच्छा हम लोग इधर से आना बंद कर दिए थे, इसी के चलते इतना दुर्गंध देता था। पार्क में घूमना मुश्किल इस रास्ते में हो गया था, उधर घूमते थे जाके हम लोग।
बहुत एकदम बदबू था, एकदम जाने में घिन लगता था। ये युवा लोग जो इतना किए, बहुत बड़ा अच्छा काम किया। आज के युवा होके जो इतना काम कर रहे हैं, बहुत अच्छा काम कर रहे हैं।
नर्क है नर्क था मगर ये अब स्वर्ग हो गया भागलपुर का एकदम जन्नत।
हर रोज गुजरते थे, बहुत ज़्यादा हमारा पार्क में जाना मुश्किल हो गया था। सुबह लोग ठंडी ताज़ा हवा के लिए पार्क जाते थे, लेकिन वहाँ इतनी बदबू, इतना ज़्यादा गंदगी के चलते जाना दूभर हो गया था।
देखिए, आज तो हम लोगों के लिए बहुत अच्छा दिन है। सारे युवाओं और बुजुर्गों के पहल से एक शहर डंपिंग ग्राउंड बना हुआ था ये सारा। इसको भागलपुर के बुजुर्ग ने हस्ताक्षर अभियान के दम पर, कल अपनी कलम के दम पर उन्होंने कचरा हटाया। वहीं युवाओं ने अपने जोश और ऊर्जा के साथ मिलकर एक डंपिंग यार्ड को एक जनता गार्डन का नाम दिया है। आज शुभ दिन इसलिए है क्योंकि आज गांधी जयंती भी है और दूसरा मोदी जी ने शुरू किया था स्वच्छता अभियान, आज स्वच्छता दिवस है उस चीज़ के लिए। तो लोगों ने मोदी जी के स्वच्छता अभियान को इससे ज़्यादा बल देने के लिए और कुछ नहीं किया जा सकता था भागलपुर के लोगों की तरफ से। जिस जगह आप देख रहे हैं अभी कि पेड़ पौधा लगाए जा रहे हैं, मुश्किल से छः सात दिन पहले यहाँ पर पहाड़ हुआ करता था कूड़ों का। तो हम धन्यवाद देते हैं ऐसे बुजुर्गों को भागलपुर के और ऐसे नौजवानों को जिन्हें हमारा साथ दिया और हमने इस डंपिंग ग्राउंड को स्वच्छता दिवस के दिन एक पार्क में बदल दिया।
बिहार कांग्रेस विधानमंडल दल के नेता और भागलपुर विधायक अजीत शर्मा ने कन्हैया कुमार के कांग्रेस में शामिल होने पर विपक्षी पार्टी के द्वारा सवाल खड़ा किए जाने पर कड़ी प्रतिक्रिया देते हुए कहा है कि किसी भी पार्टी में उसके विचारों से प्रेरित होकर यदि कोई नेता शामिल होता है तो इसमें हंगामा खड़ा करना समझ से परे है। साथ ही कांग्रेस नेता ने कहा कि जेएनयू के पूर्व अध्यक्ष के कांग्रेस में शामिल होने से पूरे देश के साथ साथ बिहार में भी कांग्रेस को मजबूती मिलेगी।
कोई किसी पार्टी में ज्वाइन करता है, इसमें कोई हंगामा करता है, बकवास करता है, इस पर क्या जवाब देंगे? लेकिन कन्हैया कुमार जेएनयू में पढ़ते थे, वहाँ के वो अध्यक्ष रह चुके हैं और पूरा देश एक एक आदमी जानता है उनको और बिहार का तो एक एक बच्चा जानता है और वो कांग्रेस में ज्वाइन किया, इसके लिए बड़ी खुशी की बात है। वो कांग्रेस में आए, हम समझते हैं कि वो उनके आने से उनके साथ जितने बच्चे जेएनयू में पढ़ते होंगे, उनके जो साथी होंगे, जिस जिस राज के होंगे, उस राज में जाके उनको कांग्रेस से जोड़ेंगे और कांग्रेस को मजबूत करेंगे।
bhagalpur में नमामि गंगा के तहत बरारी सीढ़ी घाट पर बिहार सरकार के खनन मंत्री जनक राम और भाजपा के प्रदेश महामंत्री सुशील चौधरी ने देर शाम गंगा आरती में हिस्सा लिया। गंगा आरती में बीजेपी कार्यकर्ताओं के साथ अन्य लोग भी मौजूद रहे। पीएम नरेंद्र मोदी के इकहत्तरवें जन्मदिवस को भाजपा पूरे देश में 17 सितंबर से लेकर 21 अक्टूबर तक सेवा समर्पण के रूप में मना रही है। इसी क्रम में भाजपा द्वारा पूरे देश में रक्तदान, गंगा आरती, वृक्षारोपण सहित कई आयोजन किए जा रहे हैं। सुल्तानगंज को स्वच्छ एवं सुंदर बनाने को लेकर शनिवार को नगर सभापति नीलम देवी, उप सभापति उषा देवी व पार्षदों और कर्मियों ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के एक सौ बावनवें जन्मदिवस के अवसर पर नगर परिषद सुल्तानगंज से स्वच्छता रैली निकाली गई। स्वच्छता रैली नगर सरकार भवन से निकलकर मुख्य बाजार स्टेशन चौक होते हुए नगर भ्रमण किया। इस दौरान कर्मियों ने सुल्तानगंज वासियों को स्वच्छता को लेकर जागरूक किया। मौके पर नगर सभापति नीलम देवी ने कहा कि सुल्तानगंज नगर को स्वच्छ और सुंदर बनाए रखने में नगर परिषद की मदद करे, जहां तहां कूड़ा कचरा ना फेंके। इस दौरान नगर परिषद के प्रधान सहायक राजीव रंजन, गोपाल झा, विनोद यादव, सफाई निरीक्षक दिलीप दुबे सहित कई कर्मी रैली में मौजूद थे। नाथनगर स्थित रामनंदी देवी हिंदू अनाथालय में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और भारत के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के जन्मदिवस पर विभिन्न कार्यक्रम आयोजित किए गए। कार्यक्रम के दौरान राष्ट्रपिता महात्मा गांधी और देश के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के चित्रों पर पुष्प अर्पित कर नमन किया गया। इस दौरान अनाथालय के बच्चों के द्वारा गांधी जी के वेश में आर्ट, फैंसी ड्रेस, क्राफ्ट जैसे कार्यक्रम आयोजित किए गए। नाथनगर स्थित एसएस बालिका उच्च विद्यालय में राष्ट्रपिता और देश के दूसरे प्रधानमंत्री के जन्मदिन पर दौड़ एवं क्विज प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। कार्यक्रम की शुरुआत के पूर्व राष्ट्रपिता महात्मा गांधी एवं लाल बहादुर शास्त्री के चित्रों पर पुष्प अर्पित कर उन्हें श्रद्धांजलि दी गई। साथ ही अहिंसा के पुजारी राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के पद चिन्हों पर चलने की शपथ ली गई। नाथनगर के तुलसी मिश्रा लेन चंपानगर स्थित A R Agarwal international school के द्वारा गांधी जयंती के अवसर पर नरगा चौक पर स्वच्छ भारत अभियान के तहत हस्ताक्षर अभियान चलाया। इस अवसर पर सैकड़ों लोगों ने सहभागिता दिखाते हुए हस्ताक्षर किए और स्वच्छता को लेकर संकल्प लिया। साथ ही लोगों से अपील किया कि ज्यादा से ज्यादा लोग इस अभियान से जुड़े और शहर को साफ व स्वच्छ बनाने में सहयोग करें। सुल्तानगंज प्रखंड में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी व देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री की जयंती धूमधाम से मनाई गई। इस अवसर पर सभी सरकारी व गैर सरकारी संस्थानों में राष्ट्रपिता महात्मा गांधी व देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री के तैलीय चित्र पर पुष्प अर्पित कर उन्हें नमन किया गया। सुल्तानगंज में कांग्रेस प्रखंड के अध्यक्ष विनय शर्मा के नेतृत्व में कार्यकर्ताओं ने सुल्तानगंज रेलवे स्टेशन के पश्चिमी छोर पर अवस्थित राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के प्रतिमा पर पुष्प अर्पित कर उन्हें नमन किया।